दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Lost Study पर। Class tenth chapter number first Real Numbers में हमने नंबर्स क्या होता है देख लिया, Euclid's Division Lemma क्या होता है यह भी देख चुके हैं कि अगर हम डिवाइज़र की मल्टीप्लाई कर दें क्वेश्चन से और उसमें रिमाइंडर जोड़ दें तो वह डिवाइडेंड के इक्वल होता है, और रिमाइंडर हमेशा ज़ीरो या ज़ीरो से बड़ा और डिवाइज़र से हमेशा छोटा होता है। आज के इस वीडियो में हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे Euclid's Division Lemma पर। पहला क्वेश्चन है कि so that every positive integer is of the form of three Q, three Q plus one और थ्री क्यू प्लस टू। हमें बस दिखाना है कि कोई सा भी पॉजिटिव इंटीजर ले लीजिए, वह हमेशा three Q, three Q plus one या फिर थ्री क्यू प्लस टू के फॉर्म का होगा। मान लेते हैं कि ए कोई पॉजिटिव इंटीजर है, ए कोई पॉजिटिव इंटीजर है, हमें ये दिखाना है कि यह ए या तो थ्री क्यू या फिर थ्री क्यू प्लस वन या फिर थ्री क्यू प्लस टू के फॉर्म का होगा। स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होती है कि A is equal to B Q plus R, यानी कि वह नंबर हमें तब मिलेगा जब हम डिवाइडेंट, डिवाइडेंट हमें तब मिलेगा जब हम डिवाइज़र की मल्टीप्लाई क्वेश्चन में करेंगे और उसमें रिमाइंडर जोड़ देंगे। अगर हम यहाँ देखें तो डिवाइज़र जो है वह थ्री है, यानी कि उस संख्या को थ्री से डिवाइड किया गया होगा। हमने ए कोई पॉजिटिव इंटीजर माना है और मान लेते हैं कि डिवाइज़र यानी कि b is equal to three है, तो Euclid's Division Lemma के अनुसार क्या हो जाएगा, बाय Euclid's Division Lemma, आप इसे फुल फॉर्म में लिखिएगा, हो जाएगा a is equal to three Q plus R. Number हमने माना ए है और जब डिवाइज़र यानी कि बी थ्री होगा तो ये हो जाएगा a is equal to three Q plus R. जहाँ पे रिमाइंडर क्या है, रिमाइंडर ज़ीरो या ज़ीरो से बड़ा होता है और डिवाइज़र यहाँ पे थ्री है तो रिमाइंडर थ्री से छोटा होगा। अब रिमाइंडर क्या क्या हो सकता है, रिमाइंडर ज़ीरो भी हो सकता है, वन हो सकता है और टू हो सकता है। रिमाइंडर थ्री नहीं होगा क्योंकि रिमाइंडर थ्री से छोटा ही होता है। देखिए जब रिमाइंडर ज़ीरो होगा तो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, थ्री क्यू प्लस ज़ीरो यानी कि थ्री क्यू, और जब रिमाइंडर वन होगा तो ए की वैल्यू हो जाएगी थ्री क्यू प्लस वन, और जब रिमाइंडर टू होगा तो ए की वैल्यू हो जाएगी थ्री क्यू प्लस टू। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कोई सा भी पॉजिटिव इंटीजर ले लीजिए, वह हमेशा थ्री क्यू या फिर थ्री क्यू प्लस वन या फिर थ्री क्यू प्लस टू के फॉर्म का होगा। फिर लिखेंगे कि any positive integer, any positive integer is of the form of Three q, three q plus one और थ्री क्यू प्लस टू। जाते जाते तेरा मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं। नहीं, कोई सा भी let a be any positive odd integer, b is equal to b six, उस संख्या को सिक्स से डिवाइड किया। दूसरा क्वेश्चन है कि show that any positive odd integer is of the form of six q plus one, six q plus three और six q plus five where q is some integer. कोई भी पॉजिटिव ऑड इंटीजर, यहाँ पे ऑड इंटीजर की बात की गई है कि कोई भी पॉजिटिव ऑड इंटीजर या तो सिक्स क्यू प्लस वन के फॉर्म का होगा, या तो सिक्स क्यू प्लस थ्री या फिर सिक्स क्यू प्लस फाइव के फॉर्म का होगा। आइए इस सवाल को करते हैं। हम मान लेते हैं कि कोई पॉजिटिव इंटीजर है, let a be any positive odd integer. यहाँ पे ऑड इंटीजर की बात की गई है। यहाँ जो डिवाइज़र यानी कि बी का काम करेगा वह बी सिक्स होगा। उस संख्या को सिक्स से डिवाइड किया गया होगा तभी वह six q plus one, six q plus three या फिर सिक्स क्यू प्लस फाइव के फॉर्म की होगी। तो Euclid's Division Lemma के अनुसार क्या हो जाएगा, by Euclid's, Euclid's division lemma से हो जाएगा a is equal to six q plus r, क्योंकि हम जानते हैं कि a is equal to b q plus r होता है और यहाँ पे जो डिवाइज़र का काम कर रहा है वह डिवाइज़र सिक्स है। जहाँ पे रिमाइंडर क्या होगा, रिमाइंडर ज़ीरो या ज़ीरो से बड़ा और हमेशा सिक्स से यानी कि डिवाइज़र से छोटा होता है। तो रिमाइंडर क्या क्या हो सकता है, रिमाइंडर ज़ीरो हो सकता है, वन, टू भी हो सकता है, थ्री भी हो सकता है, फोर भी हो सकता है और फाइव भी हो सकता है। तो हमारा नंबर क्या क्या हो जाएगा, अगर रिमाइंडर ज़ीरो होगा तो हमारा नंबर हो जाएगा six q, a six q plus one भी हो सकता है और ए, ए जो है सिक्स क्यू प्लस टू भी हो सकता है। और अगर रिमाइंडर थ्री होगा तो ए जो है सिक्स क्यू प्लस थ्री होगा, रिमाइंडर फोर होगा तो a six q plus four होगा और रिमाइंडर फाइव होगा तो ए हमारा सिक्स क्यू प्लस फाइव हो जाएगा।
हमने माना क्या है, हमने ए को कोई पॉजिटिव ऑड इंटीजर माना है, और अगर हम देखें ए सिक्स क्यू है, सिक्स यानी कि सिक्स एक इवन नंबर है, और इवन नंबर का हम किसी भी नंबर में मल्टीप्लाई करते हैं तो वह हमेशा ए एक इवन नंबर ही आता है, इसलिए ए सिक्स क्यू नहीं हो सकता। उसी प्रकार अगर हम सिक्स क्यू प्लस टू को देखें तो यहाँ से हम टू कॉमन ले सकते हैं और ये हो जाएगा थ्री क्यू प्लस वन। फिर हमने टू को बाहर निकाल लिया, ये एक टू का मल्टीपल हो गया यानी कि एक इवन नंबर। ए जो है सिक्स क्यू प्लस टू भी नहीं हो सकता, और ए अगर सिक्स क्यू प्लस फोर देखें, यहाँ से हम टू कॉमन लेके लिख सकते हैं थ्री क्यू प्लस टू, जो कि एक इवन नंबर है। तो हमारा ए जो हमने एक और पॉजिटिव इंटीजर माना था वह होगा या तो सिक्स क्यू प्लस वन के फॉर्म का होगा, या तो सिक्स क्यू प्लस थ्री के फॉर्म का होगा, या फिर सिक्स क्यू प्लस फाइव के फॉर्म का होगा। तो हम लिख सकते हैं कि any positive odd integer, any positive odd integer is of the form of या तो सिक्स क्यू प्लस वन के फॉर्म का होगा, या तो सिक्स क्यू प्लस थ्री के, या फिर सिक्स क्यू प्लस फाइव के। अगला क्वेश्चन है कि prove that the square of any positive integer is of the form of three m और three m plus one but not of the form of three m plus two. कोई भी पॉजिटिव इंटीजर ले लीजिए, अगर उसका हम स्क्वायर करते हैं तो वह हमेशा थ्री एम या फिर थ्री एम प्लस वन के फॉर्म का होगा, लेकिन वह कभी भी थ्री एम प्लस टू के फॉर्म का नहीं हो सकता। आइए इसे करते हैं। मान लेते हैं कोई भी पॉजिटिव इंटीजर है ए, ए कोई सा भी पॉजिटिव इंटीजर है, और यहाँ डिवाइज़र की बात की जाए यानी कि बी जो है वह थ्री होगा, तभी जो है थ्री एम या फिर थ्री एम प्लस वन के फॉर्म का वह नंबर होगा। तो Euclid's Division Lemma से क्या हो जाएगा, बाय Euclid's Division Lemma हम लिख लिख सकते हैं कि a is equal to b q plus r, और यहाँ पे बी का वी की वैल्यू क्या है, वी की वैल्यू थ्री है, तो हो जाएगा थ्री क्यू प्लस आर, जहाँ पे रिमाइंडर जो है वह ज़ीरो या ज़ीरो से बड़ा और हमेशा थ्री यानी कि डिवाइज़र से छोटा होता है। तो हमारा रिमाइंडर क्या क्या हो सकता है, जब भी हम किसी नंबर को थ्री से डिवाइड करते हैं तो हमारा रिमाइंडर ज़ीरो हो सकता है, वन हो सकता है और टू भी हो सकता है। तो हमारा ए जो हमने माना था वह क्या हो जाएगा, जब रिमाइंडर ज़ीरो हो जा होगा तो हमारी ए की वैल्यू हो जाएगी थ्री क्यू, जब रिमाइंडर हमारा वन होगा तो ए की वैल्यू हो जाएगी थ्री क्यू प्लस वन, और जब रिमाइंडर हमारा टू होगा तो ए की वैल्यू हो जाएगी थ्री क्यू प्लस टू। अब हमसे कहा गया है कि square of any positive integer, इसका स्क्वायर कर देते हैं। ए स्क्वायर हो जाएगा थ्री का थ्री क्यू का स्क्वायर यानी कि नाइन क्यू स्क्वायर A square nine Q square. इसे हम लिख सकते हैं three into three Q square. तो यहाँ से ए स्क्वायर हो जाएगा थ्री एम, जहाँ पे हमने एम की वैल्यू क्या मान ली, हमने मान लिया कि एम थ्री क्यू स्क्वायर है। आगे देखिए, अगर A three Q plus one होगा तो जब ए का स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा nine Q square plus one plus two A B यानी कि सिक्स क्यू। यहाँ से हो जाएगा नाइन क्यू स्क्वायर और थ्री क्यू में से नाइन क्यू स्क्वायर और सिक्स क्यू में से हम थ्री को कॉमन लेंगे अगर, तो ये हो जाएगा three Q square plus two Q, one बाहर ही रह जाएगा क्योंकि वन में कॉमन नहीं ले सकते। तो इसे हम लिख सकते हैं थ्री एम प्लस वन, जहाँ पे एम क्या होगा, एम की वैल्यू हम मान लेते हैं three Q plus two Q, M जो हमारा हो जाएगा वो हो जाएगा three Q plus two Q. अब केस थर्ड क्या है, यानी कि केस थर्ड जब हमारा ए जो नंबर हमने माना था वह थ्री क्यू प्लस टू होगा तो इसका स्क्वायर करेंगे हो जाएगा थ्री क्यू प्लस टू का whole square. A plus B of whole square क्या हो जाएगा, थ्री क्यू का square nine Q square plus two का स्क्वायर हो जाएगा four plus two A B two three six two या ट्वेल्व क्यू। अब देखिए नाइन क्यू स्क्वायर ऐसे ही रहने देंगे, ट्वेल्व क्यू को भी ऐसे रहने देंगे, फोर को हम लिख सकते हैं थ्री प्लस वन। यहाँ से जब हम थ्री कॉमन लेंगे तो ये हो जाएगा three Q square plus three four या ट्वेल्व यानी कि four Q plus one plus one. तो ये भी कुछ थ्री एम प्लस वन के फॉर्म का हो गया, जहाँ पे एम की वैल्यू क्या हो गई three Q square plus four Q plus one. यहाँ से हमने कोई सा भी पॉजिटिव इंटीजर लिया और उसे उसका जब हमने स्क्वायर किया तो वह या तो थ्री क्यू या तो थ्री एम के फॉर्म का आया या फिर थ्री एम प्लस वन के फॉर्म का। ये जो हमारा नंबर है वह three M three M plus two के फॉर्म का नहीं आया, इसलिए हम कह सकते हैं कि कोई सा भी पॉजिटिव इंटीजर ले लीजिए उसका स्क्वायर करेंगे तो वह या तो थ्री एम या फिर थ्री एम प्लस वन के फॉर्म का आएगा, वह कभी भी थ्री एम प्लस टू के फॉर्म का नहीं हो सकता। कहेंगे the square of the square of any positive integer is of the form of three M और थ्री एम प्लस वन।